आपको क्या करना है कि जैसे आपको ये समझना पड़ेगा कि यार जो फ्लावर है ना, जिसकी पॉलिनेशन विंड करेगा, उसमें अलग फीचर होना चाहिए उस फ्लावर के कंपैरिजन में जिसको इंसेक्ट करेगा। तो जो विंड पॉलिनेटेड वाला होता है उसमें क्या-क्या फीचर होते हैं? पहला, उसका pollen हवा से उड़ के जाएगा। तो अगर कोई चीज हवा से उड़ के जाएगी वो हल्की होनी चाहिए, भारी होनी चाहिए? सर हल्की होनी चाहिए। वो स्टिकी होनी चाहिए या नॉन स्टिकी? जैसे मान लो कोई चीज हवा से उड़नी है, अगर वो चिपकने वाली होगी तो उड़ेगी नहीं, वहीं चिपक जाएगी, या उड़ के किसी ऐसी जगह चिपक जाएगी कि जहाँ काम का नहीं था। मेरी बात समझ में आ रही है? ये चीज क्लियर है? तो वो नॉन स्टिकी होनी चाहिए, लाइट वेट होनी चाहिए, लार्ज इन नंबर होनी चाहिए। विंड पॉलिनेटेड और वाटर पॉलिनेटेड में बहुत सारे pollen वेस्ट हो जाते हैं, इसीलिए large in number pollen grain बनने चाहिए। ठीक है, अब बात कर लेते हैं किसकी, स्टिग्मा की और उसकी। यस, बात कर लेते हैं। अब देखो, तो जैसे विंड पॉलिनेटेड वाले में सबसे पहले फ्लावर की बात करते हैं। तो फ्लावर में कलर, क्योंकि इंसेक्ट तो होगा नहीं, तो कलरलेस होना चाहिए, उसमें स्मेल नहीं हो। नेक्टरलेस का मतलब नेक्टर होता है खाने के लिए, वो ना हो, और ऑर्डरलेस हो, ऑर्डर मतलब स्मेल ना हो, ये सारी चीजें होनी चाहिए। अब उसका जो pollen है बेटा वो कैसा होना चाहिए? स्मॉल। कैसा होना चाहिए? लाइट वेट, और इसके अलावा नॉन स्टिकी होना चाहिए, चिपके नहीं। यस, अब जरा एक चीज समझो, मेरे पास ये फ्लावर है, ये मेरे पास विंड पॉलिनेटेड का फ्लावर है ऐसे। अब इसका जो pollen है ना वो इस फ्लावर की सतह से बाहर होना चाहिए ताकि pollen आसानी से उड़ता रहे। अगर एंथर यहां अंदर होगा तो उड़ेगा नहीं। दूसरा, इसका जो स्टिग्मा है वो ऐसे फेदरी होना चाहिए ताकि वो किसको पकड़ सके, pollen को। तो अगर मैं पिस्टिल की बात करूं तो वो फेदरी होना चाहिए, फेदरी मतलब फेदर जैसा, और लार्ज होना चाहिए ताकि क्या कर सके, कैप्चर कर सके किसको, pollen को, उड़ते हुए कैप्चर कर सके किसको, pollen को। यस, और इसका जो एंथर है, एंथर की बात करते हैं, एंथर की बात करते हैं बेटा, एंथर कैसा होना चाहिए, एक्सर्टेड। एक्सर्टेड का क्या मतलब होता है? देख बेटा, अगर यहां अंदर होगा ये वाला स्ट्रक्चर, अगर अंदर होगा तो उड़ेगा नहीं ना pollen. एक्सर्टेड का मतलब होता है मेन सतह से अंदर, तो ये एक्सर्टेड होना चाहिए। एक्सर्टेड समझ में आ रहा है, अंदर होना चाहिए। क्या ये बात समझ पा रहे हो कि नहीं? क्या ये बात समझ पा रहे हो? ठीक है, तो हम लोग यहां पर बेटा विंड पॉलिनेटेड की स्पेशल फीचर की बात करेंगे। ठीक है, स्पेशल फीचर की बात करेंगे जो आपको ध्यान रखना है। ठीक है, है ना, स्पेशल फीचर की बात करेंगे, सुने ध्यान से। हमारे पास क्या होता है, जो विंड पॉलिनेटेड वाले होते हैं ना, उनमें ओवरी के अंदर सिंगल ओव्यूल होता है। ये क्या मतलब हुआ सर, मैं तुझे बताता हूं। इसको हम लिखते हैं mono ovular ovary, mono ovular ovary. देख क्या मैं बोलना चाह रहा हूं, जैसे मान ले, ये देख समझ, देख मान ले एक फ्लावर ये है, इसमें एक ओवरी में ये फ्लावर है बेटा, ये इसका पिस्टिल है, इसमें एक ओवरी में कई ओव्यूल है, ऐसे कई ओव्यूल है। इससे क्या होगा, उतने सारे pollen यहां गिरेंगे तभी ये फर्टिलाइज होगा। लेकिन यहां पर अगर एक ही ओव्यूल होगा तो एक pollen से काम चल जाएगा, तो नया फ्लावर बना लेंगे, उसमें एक ओवरी में फिर से एक ओव्यूल होगा। मेरा कहने का मतलब यह है कि क्योंकि बहुत सारा pollen विंड से उड़ के वेस्ट होता है, अगर बहुत सारा pollen विंड से उड़ के वेस्ट हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, अगर मेरे पास एक ऐसा फ्लावर हो जिसके पिस्टिल में एक ही ओ, एक ही ओव्यूल हो, तो ज्यादा चांसेस है ना फर्टिलाइज होने के। एक से ज्यादा ओव्यूल होंगे तो क्या होगा, फर्टिलाइज नहीं होगा। मेरी बात समझो ध्यान से, pollen की संख्या ज्यादा है, ओव्यूल की संख्या कम है, ये चीज तो समझ में आ रही है हमें। पर एक चीज जरा मुश्किल काम होगा कि एक स्टिग्मा पे चार pollen गिरे, एक ही स्टिग्मा पे जिसमें चार ओव्यूल, ये मुश्किल काम है बेटा, ये डिफिकल्ट काम है, ऐसा नहीं होता है। तो हमने यहां पर यह देखा, हमने यहां पर यह देखा कि ये जो पिस्टिल है, ये जो पिस्टिल है, इसमें एक ही ओव्यूल है, इसकी वजह से एक फर्टिलाइज हो जाएगा, एक फर्टिलाइज हमारे पास हो जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बताओ जल्दी से बेटा, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो एक ही ओव्यूल होने से आसानी से फर्टिलाइज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक pollen ग्रेन गिरना आसान है, चार गिरने मुश्किल है। यस, अब हमारे पास क्या है बेटा, जो ये होता है ना मेज, मेज आपने देखा है, मेज में मेल और फीमेल फ्लावर अलग अलग होते हैं। मेज का प्लांट कुछ ऐसा होता है, इस तरीके का प्लांट हो, मेज मक्के की बात कर रहा हूं, उसमें ऊपर की तरफ यहां मेल फ्लावर लगते हैं ऐसे ऐसे, और आपने देखा होगा इस तरीके से एक कवर बनता है जिसमें यहां अंदर सीड होते हैं ऐसे, और एक इस तरीके का कवर बनता है ऐसे, और कुछ हेयर जैसा स्ट्रक्चर यहां बाहर निकलता है ऐसे। ये क्या होते हैं, इन्हें कहते हैं टासल्स। टासल्स क्या है, स्टिग्मा और स्टाइल है, स्टिग्मा प्लस स्टाइल है, ताकि क्या कर सके, एक तरह का फेदरी, फेदरी चीज है बेटा, फेदरी स्टिग्मा और स्टाइल है, ताकि pollen को पकड़ सके। तो मेज जो है बेटा विंड पॉलिनेटेड होता है, हवा से पॉलिनेट होता है, याद रखना बेटा, विंड पॉलिनेटेड होता है मेज। अगर आप ये डायग्राम देख रहे हो ना, ये देखो, ये जो है ना बेटा, ये, ये सारे, ये इसके स्टिग्मा और स्टाइल है, इन्हें हम टासल्स कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? टासल्स।